महाराष्ट्र में एक तरफ जहां सोयाबीन किसान परेशान हैं तो वहीं कपास की कीमतों में बढ़ोतरी न होने के कारण कपास किसान भी परेशान होते दिखाई दिए हैं। दरअसल गुजरात में विधानसभा चुनाव के चलते वहां पर कपास की खरीदी धीमी हो गई और इसका असर अब महाराष्ट्र में कपास की कीमतों पर आता दिखाई दिया है। इस समय महाराष्ट्र में कपास का दाम पैंतालीस सौ रुपये से लेकर छियासी सौ रुपये प्रति क्विंटल मिल रहा है। किसानों का कहना है कि कपास की कीमतों में बढ़ोतरी रुक गई है। उन्हें उम्मीद थी कि दस हजार रुपये तक दाम बढ़ेगा, लेकिन अब ऐसा होता नजर नहीं आ रहा। इससे उत्तर महाराष्ट्र के कपास चिंतित हैं। इसीलिए राज्य के किसान अब सतर्क रुख अपनाते हुए कपास को थोड़ा थोड़ा करके बेच रहे हैं। वहीं कृषि विशेषज्ञ किसानों को बाजार की समीक्षा कर कपास बेचने की सलाह दे रहे हैं। कई मंडियों में अब कपास की आवक में कमी देखी गई है। किसानों का कहना है कि उन्हें कपास का कम से कम दस हजार रुपये प्रति क्विंटल रेट मिलना चाहिए। दरअसल उत्तरी महाराष्ट्र में हर साल बड़ी मात्रा में कपास की खेती की जाती है। इस वर्ष नंदुरबार जिले में एक लाख पच्चीस हजार से अधिक क्षेत्रों में कपास की रोपाई की गई है। शुरुआत में कपास की कीमत अच्छी मिल रही थी, लेकिन अब कपास के दामों में बढ़ोतरी न होने से किसान कपास नहीं बेचना चाह रहे। शुरुआत में कपास की कीमत नौ हज़ार से सात, नौ हज़ार सात सौ रुपये प्रति क्विंटल थी, लेकिन पिछले पंद्रह दिनों में कपास की कीमत पंद्रह सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक गिर चुकी है। और वहीं कपास के दामों में कमी के कारण किसानों ने अस्थायी तौर पर कपास बेचना फिलहाल बंद कर दिया है। किसानों का कहना है कि मिल रहे कीमतों से उनको लागत नहीं निकल पा रही, इसलिए वो फिलहाल कपास बेचना नहीं चाह रहे। Bureau report, market times TV.